Welcome to learn together. मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं गाँधी युग को। गाँधी युग से रिलेटेड मैंने जो कुछ भी पढ़ाया है वो इसके लिंक के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, वहाँ से आप लोग उसको देख लेंगे उस वीडियो को और उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं प्रश्न संख्या एक। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ प्रयुक्त की? डांडी, चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद। हमारा सही जवाब हो जाएगा चंपारण में। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह का सबसे प्रथम प्रयोग जो है वो चंपारण में किया था। अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टन सैंडर्स किसके द्वारा गोली से मारा गया था? बटुकेश्वर दत्त, रामप्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह। हमारा सही जवाब हो जाएगा भगत सिंह। जय हिंद का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी। सही जवाब होगा सुभाष चंद्र बोस। जय हिंद का नारा जो था वो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प पाकिस्तान का प्रस्ताव स्वीकार किया था? 1907, 1922, 1931, 1940। सही जवाब होगा 1940। 1940 हमारा सही जवाब हो जाएगा। 1940 में मुस्लिम लीग ने पृथक राज्य पाकिस्तान के प्रस्ताव को स्वीकार किया था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया था? तो हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा हैदराबाद। हैदराबाद के जो निजाम थे वो इसके लिए तैयार नहीं हो रहे थे, यानी कि वो ना ही भारत में जाना चाहते थे ना ही पाकिस्तान में जाना चाहते थे, जिस कारण से उन्हें बल, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया था। तो इस प्रकार से हम लोग देखेंगे हमारा आंसर जो होगा वो एक होगा, यानी कि हैदराबाद को सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? सुभाष चंद्र बोस, अरविंद घोष, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद। सही जवाब होगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने नारा दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी। नेक्स्ट क्वेश्चन, देशबंधु की उपाधि संबंधित है B R Ambedkar, Chittaranjan Das, Bipin Chandrapal, Rabindranath Tagore. सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर चितरंजन दास। चितरंजन दास को ही देशबंधु के नाम से जाना जाता है, यानी देशबंधु की उपाधि से सम्मानित किया गया है, इन्हें देशबंधु चितरंजन दास कहा जाता है। कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, कहाँ पर हुआ था? बम्बई, कलकत्ता, लाहौर, मद्रास। सही जवाब होगा लाहौर। जिस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की बात की गई थी और ये उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, तो ये लाहौर में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पास किया था? उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ बयालीस। तो भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जो पास हुआ था वो उन्नीस सौ बयालीस में पास हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया 1942 में, 1943 में, 1944 में, 1945 में। सही जवाब हो जाएगा 1943 में। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में 1943 में दिल्ली चलो का नारा दिया था। सुमेलित करना है सूची एक को सूची दो से, तो सूची एक देखते हैं अब्दुल गफ्फार खां, सुभाष चंद्र बोस, मोहम्मद करमचंद्र गांधी, मोहनदास करमचंद्र गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर। सूची दो महात्मा गांधी, सीमांत गांधी, नेताजी, गुरुदेव। हमारा सही जवाब जो होगा तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा option number B, Abdul Ghaffar Khan को सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से जाना जाता है। मोहनदास करमचंद्र गांधी को महात्मा गांधी के नाम से तथा रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। असहयोग आंदोलन जो कि 1920 से 1922 के बीच में चला को क्यों निलंबित किया गया? गांधी जी के अस्वस्थता के कारण, हिंदुओं और मुसलमानों के बीच मतभेद के कारण, नेतागणों के बीच मतभेद के कारण, चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण। तो सही जवाब हमारा हो जाएगा चौरी चौरा में हुई हिंसक घटना के कारण, क्योंकि चौरी चौरा में जो हिंसक घटना हुई थी जिसमें भयानक भीड़ के द्वारा पुलिस स्टेशन को जला दिया गया था, जिसमें सिपाहियों की मौत हो गई थी, उस घटना के बाद से महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को निलंबित कर दिया था, उसे वापस ले लिया था। वर्ष 1919 में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ? अमृतसर, नागपुर, चंडीगढ़, कलकत्ता। सही जवाब हो जाएगा अमृतसर। अमृतसर में ही जलियांवाला बाग में लोग इकट्ठा हुए थे और वहाँ पर जनरल ओडायर के द्वारा गोलीबारी की गई थी, जिसके कारण बहुत से लोगों की वहाँ पर मृत्यु हो गई थी। तो ये घटना अमृतसर में घटित हुई थी। नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? 1930, 1932, 1928, 1931। सही जवाब हो जाएगा 1930। नमक सत्याग्रह जो है वो 1930 में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कृत्य के कारण भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी? वर्ष 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के कारण, काकोरी षड्यंत्र के कारण, वर्ष 1929 में केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकने के कारण, लाहौर षड्यंत्र के कारण। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर वर्ष 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के कारण भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया था। वर्ष 1919 का रॉलेट अधिनियम, वर्ष 1935 का भारत सरकार अधिनियम, वर्ष 1909 का भारत परिषद अधिनियम और वर्ष 1919 का भारत सरकार अधिनियम। सही जवाब हो जाएगा वर्ष 1919 का रॉलेट एक्ट अधिनियम। यही अधिनियम था जिसमें शक के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार किया जा सकता था और जो व्यक्ति गिरफ्तार होता था उसे ना कोई दलील, ना कोई वकील और ना ही कोई अपील का अधिकार होता था। गांधी इरविन समझौता जो कि 5 मार्च 1931 से को हुआ था, ये किससे संबंधित है? भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, रॉलेट एक्ट। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन समझौता के बाद ही महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया था। बाद में किन्हीं कारणों के कारण फिर से इसे स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल कौन थे? महाराज्यपाल का अर्थ है गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Attlee, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari, Rajendra Prasad. तो हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा लॉर्ड माउंटबेटन, यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे। किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? 1909 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम और उन्नीस सौ सैंतीस का, उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर 1935 का अधिनियम। 1935 के अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई। काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? रामप्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त, बरकतुल्ला। सही जवाब हमारा हो जाएगा रामप्रसाद बिस्मिल। रामप्रसाद बिस्मिल जो थे वो काकोरी ट्रेन डकैती कांड के प्रमुख नायक थे। 1919 के अधिनियम में द्वंद्व शासन धारणा को जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वे कौन थे? Montagu, Tej Bahadur Sapru, Minto, Chelmsford. हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर चेम्सफोर्ड। चेम्सफोर्ड ने ही क्या करवाया था कि 1919 के अधिनियम में द्वंद्व शासन धारणा को परिचित करवाया था, उससे परिचित चेम्सफोर्ड ने ही करवाया था। ध्यान रहे कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड हम लोग याद रखते हैं तो पहला नाम जो होता है वो सचिव का होता है और दूसरा वायसराय का होता है। तो यहाँ पर मॉन्टेग्यू जो था वो सचिव था तत्कालीन समय का और चेम्सफोर्ड वायसराय था। तो इस प्रकार से जो चेम्सफोर्ड था तो चेम्सफोर्ड ने ही परिचित करवाया था 1919 के अधिनियम में द्वंद्व शासन से।
निम्नलिखित में से किसने 23 फरवरी 1946 को रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी किया? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू एवं अबुल कलाम आज़ाद, वल्लभ भाई पटेल एवं मोहम्मद जिन्ना, मोरारजी देसाई एवं जेबी कृपलानी। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना। इन्होंने ही 23 फरवरी 1946 को रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी करवाया था और इन लोगों ने अंततः कहा था कि हम लोग आत्मसमर्पण अपने नेताओं के सामने कर रहे हैं, अंग्रेजों के सामने नहीं। तो इस प्रकार का वाक्यांश उनके द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया? सत्याग्रहियों पर ब्रिटिश दमन के विरुद्ध, गांधी इरविन पैक्ट के उल्लंघन के विरुद्ध, रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध, कलकत्ता में सांप्रदायिक दंगे के विरुद्ध। तो हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध। रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरुद्ध महात्मा गांधी ने यरवदा जेल में आमरण अनशन किया था और इसके बाद से उन्होंने अपने जीवन को हरिजनों की सेवा में समर्पित कर दिया। उन्नीस सौ उनतालीस में पहली बार महात्मा गांधी ने देसी राज्य में नियंत्रित जनसंघर्ष चलाने की विशेष तकनीक को अपनाया। उन्होंने अपने एक निकट सहयोगी को सत्याग्रह करने की इजाज़त दी। वह सहयोगी था मैसूर के के टी भाष्यम, जयपुर में जमनालाल बजाज, राजकोट में वल्लभ भाई पटेल और then धेनक लाल में नेभा कृष्ण चौधरी। तो सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा राजकोट में वल्लभ भाई पटेल। राजकोट में वल्लभ भाई पटेल को महात्मा गांधी ने क्या किया था कि अपने सत्याग्रह की विशेष तकनीक को अपनाने की इजाज़त दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंदोलनों में किसने महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया? 1920 का असहयोग आंदोलन, 1919 का रॉलेट सत्याग्रह, 1918 का अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल और बारदौली सत्याग्रह। इन ऑप्शनों में देखा जाए तो हमारा ऑप्शन नंबर सी होता है कि ऑप्शन नंबर सी को हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा 1918 का अहमदाबाद मिल मजदूर का जो हड़ताल था तो वहाँ पर महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया था। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि पहली बार सत्याग्रह को उन्होंने प्रयोग किया था चंपारण में और भूख हड़ताल को सबसे पहले उन्होंने 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूर के हड़ताल में प्रयोग किया। जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश से दिया था Lord Simon, Rowlatt, O'Dwyer, Curzon Wyllie. यहाँ सही जवाब हो जाएगा ओडायर। तो जनरल ओडायर ने ही जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था। 27 को हम लोग देखेंगे, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? Vallabh Bhai Patel, C Rajagopalachari, Subhash Chandra Bose, J L Nehru. यहाँ हमारा सही जवाब हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। सबसे पहले महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने एक रेडियो के कॉन्फ्रेंस में कहा था, यानी कि रेडियो के माध्यम से उन्होंने बताया था कि महात्मा गांधी जो है वो राष्ट्रपिता है। तो सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस ने ही उन्हें राष्ट्रपिता के नाम से संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्रिप्स मिशन जो 1942 में आया था कि असफल होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन सा था? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि विंस्टन चर्चिल का प्रतिक्रियावादी होना, भारतीय रक्षा मंत्री के कार्यों के प्रश्न पत्र मतभेद होना, गांधी का शांतिवाद, क्रिप्स का ग्रहण करने या छोड़ देने वाला दृष्टिकोण। तो हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्रिप्स का ग्रहण करने या छोड़ देने वाला दृष्टिकोण जो था, यही कारण सबसे महत्वपूर्ण था जिसके कारण क्रिप्स मिशन असफल रहा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष रहे थे अबुल कलाम आज़ाद, दादा भाई नौरोजी, डब्ल्यू सी बनर्जी, वल्लभ भाई पटेल। तो सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष रहने वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो सदस्य थे ये अबुल कलाम आज़ाद थे। तो सही जवाब हमारा अबुल कलाम आज़ाद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी पहली आज़ादी का जश्न मनाया तब महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी कहाँ थे? तो ऑप्शन देखते हैं, साबरमती के आश्रम में, सेवाग्राम आश्रम में, नई दिल्ली में, कोलकाता में। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर कोलकाता में। महात्मा गांधी उस समय कोलकाता में थे। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ? माउंटबेटन योजना, क्रिप्स योजना, चेम्सफोर्ड योजना, वेवेल योजना। सही जवाब हमारा हो जाएगा माउंटबेटन योजना, यानी कि भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ था वो माउंटबेटन योजना के तहत। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई? 30 जनवरी 1947, 30 जनवरी 1948, 30 जनवरी 1946, 30 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। सही जवाब हमारा हो जाएगा यहाँ पर 30 जनवरी 1948 को, यानी कि 1947 में हमारा देश आज़ाद हुआ था और उसके बाद 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या हुई थी, जिसे नथुराम गोडसे के द्वारा इनकी हत्या गोली मार करके की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल बना था? तो यहाँ हम लोग देखेंगे ऑप्शन में Rajendra Prasad, Sardar Patel, C Rajagopalachari, B R Ambedkar. हमारा सही जवाब यहाँ पर होगा सी राजगोपालाचारी, यानी कि स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल जो था, भा-, भारतीय गवर्नर जनरल, तो वो कौन था? तो श्री राजगोपालाचारी थे। कायदे आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो मोहम्मद अली जिन्ना, भगत सिंह, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू। हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा मोहम्मद अली जिन्ना। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है एक, राज्यों के पुनर्गठन के लिए, दो, लौह पुरुष के रूप में, तीन, देशबंधु के रूप में। कूट दिया हुआ है एक और दो, एक और तीन, एक दो और तीन, केवल एक। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा एक और दो, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल को राज्यों के पुनर्गठन के लिए जाना जाता है और इन्हें लौह पुरुष के रूप में भी जाना जाता है। देशबंधु के रूप में चितरंजन दास को माना जाता है, तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन तीन जो है वो गलत हो जाएगा और एक और दो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन और इनमें से कोई नहीं। तो हम सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी और इरविन के बीच में गांधी इरविन पैक्ट जो हुआ था उसके बाद से महात्मा गांधी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में लंदन पहुंचे थे। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जिसमें महात्मा गांधी गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के लिए लंदन गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? Lord Hastings, Lord Canning, Lord Dalhousie, Chelmsford. हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा चेम्सफोर्ड। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का गवर्नर जनरल चेम्सफोर्ड थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक थे जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू। हमारा सही जवाब हो जाएगा Chittaranjan Das. India for Indians जो बुक है उसके लेखक चितरंजन दास थे। Next question, general Michael O'Dwyer की हत्या किसने की? भगत सिंह, नाथूराम गोडसे, ऊधम सिंह, चंद्रशेखर आजाद। सही जवाब हो जाएगा ऊधम सिंह ने। जनरल माइकल ओडायर की हत्या ऊधम सिंह के द्वारा की गई। साइमन कमीशन का भारत में आगमन किस वर्ष हुआ? 1930, 1928, 1925, 1919। हमारा सही जवाब हो जाएगा 1928। साइमन कमीशन का भारत में आगमन जो है वो 1928 में हुआ। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व किस वर्ष में आया? 1912, 1915, 1918, 1921। हमारा सही जवाब होगा यहाँ पे 1921। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व 1921 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे मदन मोहन मालवीय, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले। हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद सबसे पहले महात्मा गांधी अपने गुरु गोपाल कृष्ण गोखले से मिले थे। उसके बाद उन्होंने इन्हें अपना गुरु बनाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के रचनाकार हैं रविंद्रनाथ टैगोर, इकबाल, अहमद अली, भगत सिंह। यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा मोहम्मद इकबाल जो थे वो रचनाकार हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात है? G S Kharpade, Acharya Narendra Dev, Chittaranjan Das, C F Andrews. सही जवाब हो जाएगा चितरंजन दास। दीन बंधु के नाम से चितरंजन दास विख्यात हैं, इन्हें दीन बंधु चितरंजन दास कहा जाता है। Next question, my experiment with truth के रचनाकार हैं महात्मा गांधी, मौलाना आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू और जयप्रकाश नारायण। हमारा सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर Mahatma Gandhi. My experiment with truth के रचनाकार जो है वो महात्मा गांधी। क्रमानुसार व्यवस्थित करें। साइमन कमीशन का भारत आगमन, असहयोग आंदोलन, Poona pact, Gandhi Irwin pact. तो इसमें हमारा सही जवाब हो जाएगा option number D. Option number D यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा। तो यहाँ पर इसके क्रम को हमें सजाना है, तो देखते हैं असहयोग आंदोलन जो था वो 1920 में हुआ है। उसके बाद हम लोग देखेंगे तो साइमन कमीशन का भारत में आगमन 1928 में हुआ है। और इसके बाद अगर बात करें हम लोग पूना पैक्ट, गांधी इरविन पैक्ट की, तो गांधी इरविन पैक्ट जो है ये 1931 में हुआ है। और इसके बाद पूना पैक्ट की अगर बात करें तो पूना पैक्ट 1932 में हुआ है। तो इस प्रकार से हमारा काल जो क्रम होगा तो वो पहले असहयोग आंदोलन, फिर साइमन कमीशन का भारत में आगमन, फिर गांधी इरविन पैक्ट और उसके बाद पूना पैक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको व्यवस्थित करके हम लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का उल्लंघन किया था? तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा ऑप्शन जो है, तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाता है, उन्नीस दो सौ अड़तालीस किलोमीटर, तीन सौ पचासी किलोमीटर, दो सौ चौरासी किलोमीटर और तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर। सही जवाब हमारा होगा यहाँ पर तीन सौ पचासी किलोमीटर। गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा? रॉलेट एक्ट, मॉन्टेग्यू घोषणा, हंटर आयोग, कम्युनल अवार्ड। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि गांधी जी ने रॉले एक्ट को काला कानून की संज्ञा दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? वल्लभ भाई पटेल व विनोबा भावे, जवाहरलाल नेहरू व राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह, महादेव देसाई व मणिबेन पटेल। तो हमारा सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह जो थे वो चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन आज़ाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है? गुरदयाल सिंह ढिल्लों, शाहनवाज खां, जनरल मोहर सिंह, आरसी दत्त। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि गुरदयाल सिंह ढिल्लो, शाहनवाज खां और जनरल मोहन सिंह ये तीनों आज़ाद हिंद फौज से संबंधित हैं। आरसी दत्त इससे संबंधित नहीं है, तो इसलिए हमारा सही जवाब जो हो जाएगा आरसी दत्त हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूछ रहा है कि कौन संबंधित नहीं है। तो इस प्रकार से हमारे और भी वीडियो को देखने के लिए आप इसे देख, इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।